ब्रेक के वाल आपका स्वागत हैं लोगसबर चुनाबों के बाद धनीराम शौंडिल ने सोलन के स्ट्रॉंग रूम का दोरा किया और शुरक्षा विवस्ता का जाईजा भी लिया शुरक्षा विवस्ता का जाईजा लेने के बाद उन्होंने कहा कि सोलन में एबियम मसीने शुरक्षित हातों में हैं लोगसबर चुनाबों के बाद धनीराम शौंडिल ने सोलन के स्ट्रॉंग रूम का दोरा किया और सुरक्षा विवस्ता का जाईजा भी लिया है शुरक्षा विवस्ता का जाई जा लेने के बाद उन्होंने कहा कि सोलल में EBM मसीने शुरक्ष हाथों में हैं आपको बता दें कि चुनॉबों के बाद EBM मशीनों को सोलल के PG College में रखा गया है और EBM मसीनों की शुरक्षा के लिए Paramilitary Forces को तैनात किया गया है एबियम मसीनों को सोलल में तीरी शुरक्षा में रखा गया है यहां शुरक्षा करमी दिन रात एबियम मसीनों की रखवाली कर रहे हैं 23 मेई को सील्ड स्ट्रॉंग रूम को खोला जाएगा और उसके बाद मत गन्ना की जाएगी अधिक जानकारी देते हुए शुरक्षा विवस्ता का जायजा लेने के बाद दनीराम शॉंडिल ने कहा कि सोलल में जिला परशाशन ने एबियम मसीनों की शुरक्षा के लिए फुकता इंतजाम किये हैं उन्होंने इस मौके पर एगजिट पोल पर टिपनी करते हुए कहा कि जो नतीजे एगजिट पोल में दिखाये जा रही हैं उनका सर्वे शायद दो-तीन माह पुराना है उन्होंने कहा कि ये नतीजे तथ्यों से कोस्वों दूर हैं ये नतीजे केबल जनता को ब्रमित करने के लिए हैं और ये कोई माइने नहीं रखते हैं सिक्योर्टी इवियम की देखने के लिए मैं पहले तो शिमला गया था जो माइल सिक्स्टीन पे हमारा डिग्री कॉलिज शिमला है धामी एरिया में और वहां पाया कि बहुत अच्छे तरीके से स्ट्रॉंग रूम की सुरक्षा ड्यूटी देने वालों का तरीका और वहां की जो अफसर साहिबान जोसे डीसी साहब एसलियम साहब ने बड़ी तरीके से ड्यूटी जबांट रखी है और जिस दिन करना होनी है उसके लिए तो सुष्विधाया होनी चाहिए वो सब है स्ट्रॉंग रूम भी बहुत ठीकेट प्रपली सील है यहां भी ऐसी डीडी कॉली सोलियम में पाया बहुत अच्छे तरीके से लोग ड्यूटी कर रहे हैं और काफी तैनाथ अच्छी संक्यामेट किये हुए हैं जितने भी सिर्योस रक्षा कर में हैं अब मुझे देखकर सैटिस्फेक्शन है मैंने डीसी साब को बता दिया अब यह भी कि बहुत अच्छान जिजान है एक्जिट पॉल को तो हम रोक ने सकते क्योंके यह लोग तो अंतरी बवस्ता है मेरा अंदाजा है कि शायदे एक्जिट पॉल को ढाई तीन मिने के पहरे कि इनकी गड़नाय है जो नहीं को इनने बहार निकाल दिया है इसा मेरा मानना है और ये तत्तियु से काफी परे है क्योंको जो लोगों ओधसा हमने देका है जो लोगों की मैं समझता हूँ कि जो भावना है लोगत नंत को है को उनकी स्वाट की कारे करता हूँ जो राद दिन अपना पसीन बहा है उसके अनुसार तो इनके एक्जिट पोल जो है, वो कहीं ठीक नहीं बैठते हैं और मेरा अपना मानना है कि ये पेड साट आफ एक्सरसाइज है जो लोगों को घ्रमित करने के लिए जो इनका आम मेथडोलोजी भी है और इनका तरीका भी है, पांथ सालों में वेई किया इन्होंने, तो अब भी एई करना है इन लोगों है तो मेरा मानना है कि बिलकुल निराधार इनके जो एक्जिट पोल है नोट बेस्ट आफेक्स और एपसॉलूटली मिस्लीडिंग दाप पॉपलेशन